हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास में हम लोग chapter number ten unit number three issue of debenture start करने वाले हैं। इशू ऑफ डेबेंचर जिन्होंने अच्छे तरीके से इशू ऑफ शेयर्स का चैप्टर कर लिया है उनको जरा सी भी यहाँ पे दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है ना। काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स इनके सिमिलर होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग इशू ऑफ डेबेंचर, ठीक है ना। और अगर आप, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लें। और यहाँ पर ये चैप्टर आपको दस नंबर दे देता है कम से कम, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है चैप्टर नंबर टेन, जिसके अंदर टोटल तीन यूनिट थी। तो यूनिट वन हो चुकी है, यूनिट टू हो चुकी है, यूनिट नंबर थ्री कराने वाला हूँ। STUDY MAT के सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन निकालें, ठीक है ना। काफ़ी सारे क्वेश्चन मैं करा देता हूँ, कुछ क्वेश्चन मैं जो होमवर्क देता हूँ उनको इग्नोर ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वन बाय वन करके। तो सबसे पहले आता है कि इशू ऑफ डेबेंचर, यानी कि क्या होता है ये डेबेंचर। देखिए, जब एक कंपनी को लंबे समय के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए पैसे की नीड होती है, फंड की रिक्वायरमेंट होती है, तो उसके पास एक तरीका होता है, जैसे शेयर्स इशू करने का, वैसे ही एक तरीका होता है कि डेबेंचर इशू कर सकती है कंपनी, ठीक है ना, लॉन्ग टर्म फंड के लिए, है ना। ओके, तो यहाँ पर डेबेंचर्स को एक सर्टिफिकेट होता है, बेसिकली ये सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट फॉर्म में होता है, जिसके ऊपर कंपनी की सील लगी रहती है। इसको हम एक रिटर्न एक्नॉलेजमेंट भी बोल सकते हैं कंपनी की तरफ से। डेबेंचर्स के अंदर बेसिकली क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती है वो भी यहाँ पे बता रखा है। डेबेंचर्स स्टॉक, बॉन्ड क्या होता है ये मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, don't worry. Other securities होती है जो कंपनी की, वो भी यहाँ पर इंक्लूड हो जाती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं थोड़ा सा समझा दूं आपको। मान लेते हैं एक कंपनी है जिसका नाम है jb sir limited company, ठीक है ना। तो हमें पहले तो नाम से पता लग रहा है क्योंकि लास्ट में लिमिटेड वर्ड है, तो ये एक पब्लिक कंपनी है। इस कंपनी ने क्या किया, डेबेंचर इशू किए हैं, ठीक है ना। टोटल टेन थाउजेंड डेबेंचर इशू किए हैं और हर एक डेबेंचर की कीमत कितने रुपए, हंड्रेड ईच है, ठीक है ना। यहाँ पर जब डेबेंचर्स लिखते हैं तो डेबेंचर्स लिखने के सामने जैसे मैंने रेट लिख रखा है ये, इसी तरीके से आपको डेबेंचर्स के सामने हमेशा रेट लिखा मिलेगा सिक्स परसेंट, नाइन परसेंट, ट्वेल्व परसेंट। ये बेसिकली डेबेंचर के ऊपर जो इंटरेस्ट रेट होता है वो होता है। यानी जब एक कंपनी डेबेंचर इशू करती है और कोई उसको डेबेंचर को खरीदता है, जैसे इस केस में, ठीक है ना, मान लेते हैं एक व्यक्ति है जिसका नाम है मिस्टर एक्स, उसने हज़ार डेबेंचर खरीदे, तो उस कंपनी के इसने हज़ार डेबेंचर खरीदे हैं, तो इसको कहलाएंगे डेबेंचर होल्डर। क्या कहलाएंगे, डेबेंचर होल्डर। अगर कंपनी के कोई व्यक्ति शेयर खरीदता है तो उसे शेयर होल्डर बोलते हैं, अगर डेबेंचर खरीदता है तो उसे डेबेंचर होल्डर बोलते हैं। I hope clear होगा। अब ये बातें थी इसके डेबेंचर्स होता क्या है बेसिकली और छोटी मोटी उसके अंदर सारी चीज़ें, I hope clear होगा। अब इसके बाद चलते हैं पॉइंट नंबर टू की तरफ। पॉइंट नंबर टू के अंदर मैं कराने वाला हूँ, ठीक है, डेबेंचर्स की फीचर्स क्या क्या होती हैं।
मैं आपको बता दूं कि जो मीनिंग के अंदर पड़ी थी वही चीज़ें लगभग आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी फीचर्स के अंदर। पहला पॉइंट है सर्टिफिकेट, ठीक है। डेबेंचर एक सर्टिफिकेट के रूप में होता है, इसको हम एक रिटर्न एक्नॉलेजमेंट बोल सकते हैं। इसके ऊपर कॉमन सील लगी रहती है कंपनी की, ठीक है ना। ये कंटेन करता है क्या, repayment of principals at specified date, यानी इसमें ये बता रखा होता है कि कौन सी डेट को, ठीक है, जो डेबेंचर्स का पेमेंट है वो वापस किया जाएगा, ठीक है ना, कंपनी हमें वापस करेगी, यानी डेबेंचर होल्डर को पेमेंट करेगी। इसके ऊपर एक रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, जैसे मैंने आपको अभी बताया था, ठीक है ना, ये फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, है ना। डेबेंचर के ऊपर, ठीक है ना, क्या होता है, डेबेंचर होल्डर को इंटरेस्ट मिलता है, ना कि डिविडेंड। जैसे शेयर होल्डर को डिविडेंड मिलता है ना, ठीक है ना, यहाँ पर डेबेंचर होल्डर को इंटरेस्ट मिलता है। हालांकि नॉर्मली जो डेबेंचर होते हैं वो सिक्योर्ड होते हैं, हालांकि अनसिक्योर्ड भी हो सकते हैं, लेकिन नॉर्मली क्या होते हैं, डेबेंचर सिक्योर्ड माने जाते हैं, ठीक है। डेबेंचर से जो फंड इकट्ठा होता है वो लॉन्ग टर्म नेचर का होता है, यानी जब कंपनी डेबेंचर इशू करती है तो लॉन्ग टर्म फंड की रिक्वायरमेंट होती है, तभी ऐसा करती है। तो यहाँ पर दो कंटेंट होंगे। कंटेंट नंबर थ्री पे आ जाते हैं। यहाँ पर एक कंटेंट दे रखा है, कंटेंट का नाम है बॉन्ड क्या होता है। बेसिकली मैं आपको बता दूं, बॉन्ड का जो पॉइंट है वो आपको STUDY MAT के अंदर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए कि बॉन्ड क्या होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे दे दिया है। तो बॉन्ड क्या होता है बेसिकली, ये डेबेंचर की तरह ही होता है, वेरी सिमिलर टू डेबेंचर, ठीक है ना। पहले जो होती था बॉन्ड जो होता था गवर्नमेंट इशू करती थी, लेकिन अब गवर्नमेंट भी इशू करती है, सेमी गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह भी इसको इशू कर सकती है। डेबेंचर और बॉन्ड में जो मेन डिफरेंस रहता है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट का रहता है, हालांकि दोनों चीज़ें बिल्कुल सिमिलर होती हैं, ठीक है ना। रेट ऑफ इंटरेस्ट का थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है, यानी डेबेंचर जो होते हैं उनके ऊपर फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, जबकि जो बॉन्ड होते हैं वो विदाउट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी हो सकते हैं, जैसे डीप डिस्काउंट बॉन्ड, ठीक है ना, जीरो कूपन बॉन्ड, ये इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। अब हम चलते हैं पॉइंट नंबर फोर की तरफ। पॉइंट नंबर फोर में आ जाता है कि डेबेंचर्स की टाइप्स कौन-कौन सी होती हैं। तो मैं आपको बता दूं कि डेबेंचर्स कई तरीके का होता है। जब मैं आपको STUDY MAT में दिखाऊंगा तो वहां पर पांच तरीके का डेबेंचर की टाइप दे रखी होंगी। हालांकि उ-, हर एक टाइप के अंदर उन्होंने बता रखा होगा कि इस तरीके से एक एक दो दो। नॉर्मली जो डेबेंचर की टाइप होती है वो आपको सात तरीके का डेबेंचर देखने को मिलता है, ठीक है। लेकिन उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो डेबेंचर की टाइप होती है वो होता है, एक होता है इरिडीमेबल डेबेंचर, और इसको हम परपेचुअल डिबेंचर भी बोल देते हैं। ये एक ऐसा डेबेंचर है, ठीक है ना, एक ऐसा डेबेंचर से, ठीक है ना, जिसकी पेमेंट कंपनी अपने लाइफ टाइम में कभी नहीं करती। जब कंपनी खत्म होती है उसको कंपनी का लिक्विडेशन या कंपनी का वाउंड अप बोलते हैं, तभी इसकी पेमेंट की जाती है, इसलिए इसका नाम इरिडीमेबल डिबेंचर या परपेचुअल डिबेंचर होता है।
दूसरा आता है convertible debenture. Convertible debenture debenture की एक ऐसी टाइप होती है, अगर आप इसको खरीदते हैं तो इसको आ, इस केस में आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंपनी की तरफ से, आप चाहो तो इनको बाद में इक्विटी शेयर से या किसी और सिक्योरिटी के अंदर कन्वर्ट करा सकते हैं। तो जब तक आपके पास डेबेंचर होता है कन्वर्टेबल डेबेंचर, तो आप एज ए डेबेंचर होल्डर, ठीक है ना, आप इंटरेस्ट को एंजॉय करें, बाद में आप इसको कन्वर्ट करा के शेयर होल्डर बन जाएं और शेयर होल्डर बन के डिविडेंड का एंजॉय करें। उसके बाद एक क्वेश्चन है यहाँ पर जिसका नाम है डिफरेंस, शेयर्स और डेबेंचर्स के बीच में क्या डिफरेंस है। शेयर्स का चैप्टर मैं पूरा करा चुका हूँ, तो आपको ईजिली ये चीज़ समझ में आ जाएगी। मैं ये आपको STUDY MAT से ही करा दूंगा। छोटा-छोटा आपको बता देता हूँ कि शेयर्स जब कंपनी इशू करती है, शेयर खरीदने वाले को शेयर होल्डर बोलते हैं, डेबेंचर खरीदने वाले को डेबेंचर होल्डर बोलते हैं, ये बातें आपको पता होंगी। शेयर्स के ऊपर डिविडेंड मिलता है, ठीक है ना, ये आपको पता है, ठीक है ना। डेबेंचर के ऊपर इंटरेस्ट होता है, ठीक है ना। शेयर्स जो होता है, ठीक है ना, शेयर से जो पैसा इकट्ठा होता है उसे शेयर कैपिटल बोलते हैं, ठीक है, यानी कैपिटल नेचर होती है उसकी, यानी कैपिटल होता है वो। डेबेंचर जो होता है वो बेसिकली उसको लोन कंसिडर किया जाता है, ये बात आपको पता होगा, ठीक है ना। जब कभी कंपनी, ठीक है ना, शेयर्स के ऊपर पैसा मांगती है और कोई शेयर होल्डर पेमेंट नहीं करता है तो उसके शेयर कैंसिल करके डायरेक्टर फॉरफीच कर सकते हैं। फॉरफीचर जैसा कॉन्सेप्ट डेबेंचर के अंदर नहीं होता है। इसी तरीके के इसमें और भी बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं, ठीक है ना, जो आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो आगे चलते हैं, अब आ जाते हैं आपके STUDY MAT के ऊपर। जो हमने आज अपने नोट से मैंने आपको पढ़ाया है वो अब हम STUDY MAT से पढ़ने वाले हैं। तो आप अपना STUDY MAT खोलो, उसके अंदर chapter number 10, unit number 3, page number आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, 10.63 पेज है, ये आप खोल लेंगे। अब हम चलते हैं यहाँ पर सबसे पहले इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन की कोई खास नीड नहीं पड़ेगी, इसमें यही बता रखा है कि पिछले चैप्टर में हमने क्या पढ़ा, इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, ठीक है ना। मीनिंग, डेबेंचर का मीनिंग मैं आपको बता ही चुका हूँ। डेबेंचर एक रिटन एक्नॉलेजमेंट होता है, सी, कॉमन सील वगैरह लगी रहती है, ठीक है ना, इंटरेस्ट वगैरह, प्रिंसिपल वगैरह। डेबेंचर बेसिकली एक बॉन्ड जैसा ही होता है। डेबेंचर में और भी चीज़ें इंक्लूड होती है, जैसे डेबेंचर, ठीक है ना, के अंदर डेबेंचर स्टॉक, बॉन्ड, ठीक है, और एनी अदर इंस्ट्रूमेंट वगैरह, ये सब बातें मैं करा चुका हूँ। डेबेंचर सिक्योर्ड भी हो सकता है और अनसिक्योर्ड भी हो सकता है, ये थोड़ा सा मैंने आपको बता ही दिया था, ठीक है। हालांकि जो लोग डेबेंचर खरीदते हैं उनको डिबेंचर होल्डर बोलते हैं, लेकिन उनको जैसे शेयर होल्डर को वोटिंग राइट मिलते हैं, इस तरीके का कोई भी वोटिंग राइट वगैरह उनको नहीं मिलता है, क्योंकि वो कंपनी के मालिक नहीं माने जाते बेसिकली, है ना, ठीक है ना। कंपनी के मालिक शेयर होल्डर माने जाते हैं नॉर्मली, है ना। ओके, क्लियर है। अब चलते हैं, इसकी फीचर्स दे रखी हैं, तो फीचर्स में सारी करा चुका हूँ, वही मीनिंग से फीचर्स निकलेगी। debentures क्या होता है, डेबेंचर के ऊपर फिक्स्ड रेट होता है, ठीक है ना, इंटरेस्ट का रेट होता है, है ना। डेबेंचर को स्टॉक एक्सचेंज में खरीद बेच सकते हैं, वो सारे पॉइंट भी यहाँ पे आप लिख देना, स्पेसिफाइड डेट वगैरह वाला, है ना। debentures कोई एक एविडेंस के रूप में अगर कोई कंपनी लोन वगैरह लेना चाहती है तो उसके रूप में भी इसको यूज वगैरह कर सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट, ठीक है ना, यहाँ पे डिफरेंस दे रखा है डेबेंचर्स और शेयर्स के बीच में क्या डिफरेंस है, मैंने आपको बता ही दिया था। डेबेंचर होल्डर बोलते हैं इसको, शेयर होल्डर बोलते हैं, ठीक है ना। नॉर्मली जो शेयर होल्डर होते हैं वो कंपनी के मालिक माने जाते हैं, लेकिन ये क्रेडिटर माने जाते हैं। डेबेंचर होल्डर को किसी तरीके का वोटिंग राइट नहीं होता है, इनको वोटिंग राइट होता है, इनके ऊपर पहले से ही इंटरेस्ट रेट होता है, इनको क्या मिलता है, ठीक है ना, डिविडेंड वगैरह मिलता है। ये सब बातें यहाँ पर आप देख सकते हैं। फॉरफीचर वाला पॉइंट मैंने कराई दिया था, ठीक है ना, कि डेबेंचर जो होते हैं, ठीक है ना, उनको फॉरफिट नहीं किया जा सकता, शेयर होल्डर शेयर शेयर्स को फॉरफिट किया जाता है अगर पेमेंट नहीं हुए अलॉटमेंट या कॉल्स पर, ठीक है ना। डेबेंचर्स को आप कन्वर्ट कर सकते हैं शेयर्स वगैरह में, शेयर्स के केस में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं होता है। ये सब बातें यहाँ पर दे रखी है, ये सब पॉइंट मैं यहाँ पे आपको पढ़ा भी चुका हूँ और करा भी चुका हूँ। अब हम चलते हैं, ठीक है, थोड़ा सा इसके नीचे आओगे तो यहाँ पे डेबेंचर्स की टाइप्स दे रखी है। जैसा कि मैंने बताया था कि डेबेंचर्स की सात टाइप होती हैं, लेकिन आपके STUDY MAT में डेबेंचर्स की पांच टाइप दे रखी है। कोई देखो ये क्लासिफिकेशन इंस्टीट्यूट ने कर रखा है अपने हिसाब से, तो मैं दिखा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे टाइप्स दे रखी है डेबेंचर्स की, देखो सिक्योरिटी के बेस पर, ठीक है ना, on the basis of convertible, on the basis of permanence, on the basis of negotiability and on the basis of priority. तो सबसे पहले हम चलते हैं सिक्योरिटी के बेस पर। यहाँ पर डेबेंचर के केस में देख सकते हैं दो तरीके के डेबेंचर, सिक्योर्ड एंड अनसिक्योर्ड, ठीक है ना। तो सिक्योर्ड मतलब कोई बदले में सिक्योरिटी वगैरह रखी हो, है ना, ठीक है ना, तो ये फिक्स्ड या फ्लोटिंग दोनों तरीके की हो सकते हैं चार्जेस, है ना, ओके। अनसिक्योर्ड मतलब ठीक है ना, जो सिक्योर्ड नहीं है भाई, सीधी सी बात है। इतनी ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है, लेकिन बस आपको छोटा मोटा नॉलेज होना चाहिए। कन्वर्टेबल डिबेंचर, भाई कन्वर्टेबल मैंने बता ही दिया था, जिसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं इक्विटी शेयर किसी अदर सिक्योरिटी में। नॉन कन्वर्टेबल जिसको आप कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं रहेगी। On the basis of permanence debenture दो तरीके के होते हैं, रिडीमेबल डिबेंचर, इरिडीमेबल। रिडीमेबल जिसकी पेमेंट हो जाएगी जब तक कंपनी है, ठीक है ना, समझ रहे हो। और इरिडीमेबल मैंने आपको बताया था लाइफ टाइम में कभी भी कंपनी की पेमेंट नहीं करेगी, जब कंपनी क्या होएगी, लिक्विडेशन होएगा तब इसकी पेमेंट होएगी, है ना। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट नंबर फोर, नेगोशिएबिलिटी के अंदर registered debenture and bearer debenture, ठीक है ना। रजिस्टर्ड डेबेंचर क्या होते हैं, ठीक है ना, these debentures are payable to registered holder whose name and address particularly of holding is recording in register of debenture holder, ठीक है ना। यानी कि डेब-, ऐसे डेबेंचर, ठीक है ना, जो, जो कंपनी के पास एक रजिस्टर होता है, जो जैसे रजिस्टर ऑफ मेंबर होता था शेयर होल्डर का, वैसे रजिस्टर ऑफ डेबेंचर होल्डर होता है, उसके अंदर नाम लिखा रहता है, तो उनको रजिस्टर बोलेंगे, है ना, उनको पेमेंट मिलेगा। बेयरर डेबेंचर मतलब भाई अगर ट्रांसफर कर दिया डेबेंचर, जैसे मैंने डेबेंचर खरीदे, मैंने आपको ट्रांसफर कर दिए, तो आप कौन कहलाएंगे, बेयरर डेबेंचर कहलाएंगे, तो आपको पेमेंट मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आता है on the basis of priority debenture दो तरीके के होते हैं, फर्स्ट, ठीक है ना, mortgage debenture, second mortgage debenture. First mortgage debenture क्या होते हैं, these, these debenture are payable, ठीक है ना, first out of property charged, राइट, ठीक है ना। Second mortgage debenture, these debenture are payable after satisfying the first mortgage debenture, यानी इसके बाद ही इनकी पेमेंट वेमेंट होती है। I hope clear होगा। तो इस तरीके से ये था आपका थ्योरेटिकल पोर्शन, जिसके अंदर काफ़ी अच्छे तरीके से पहले मैंने अपने नोट से करा दिया है, उसके बाद STUDY MAT में, ठीक है ना, काफ़ी सारे कंटेंट करा दिए हम। कंटिन्यू बने रहें, ठीक है ना। वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करें, कमेंट जरूर किया करो, ठीक है ना, और चैनल को मस्ट है सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। मिलते हैं बेटा नेक्स्ट क्लास में, आज के लिए इतना ही।